कि हम लोग बात करते हैं कि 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 बात करते हैं logistic logistic होता क्या है लोईस्टि का मतलब होता है कि क्या लिखा है logistic क्या process भी the process of managing the movement and storage of raw material managing the movement storage parts and finished product from the supplier स्बीजर फ्रोफ ऑन कस्ट миर जिस्ताइब यहां से आपका प्रोडक्शन स्वाइं सबमान से आपका जटु है संप्लाइर के पास पहुंचा तो सप्लाइर थी के इसको आप यहां पहुंचा के सभाइल के रख से ठीके मान वेर हांस में सम्हाल के रखा ठीक है फिर उसको जो हां पर पहुचात आथा इसको सप्लायर तक आप ने पहुचा आया अविकर कस्टूमर के तक पहुचा यहां पर आपको कस्टूमर रहे हैं जो को मुस्कुरा है है बहतरीन तो कहने मतलब इतना सही है इसका जब पूरा एक प्रोसेस होता है मतलब समान बनने से लेकर समान तक कस्टूमर तक पहुशने में जो भी प्रोसेस होता है उसी को क्या बोलते हैं लॉजिस्टिक बोलते क्या बोलते हैं लॉजिस्टिक बोलते हैं समझो समान समान बनने से स्टार्टिंुगं से लेकर समान बनने के बाद उसको यह उसको ट्रांसफर्ट ठांसपॐर्ट से भेचने के बाद उसको web然后 में सभाल के रखने के बाद सप्लायर तक पहुछने के बाद और फिर कस्पूमार वह पहँच जाता है तो इस प्रोसस को तुम लोग क्या बोलते हैं लॉजिस्टिक बोलते हैं ठीक है क्या बोलते हैं लॉजिस्टिक बोलते हैं लॉजिस्टिक में सुनो एक बार लॉजिस्टिक इस दा प्रोसेस और मैनेजिंग दा मुवमेंट लॉजिस्टिक क्या एक प्रोसेस है मैनेजिंग दा मुवमेंट यह the supplier through the form and on to customer supplier तक पहुचा और सप्लाय से कस्टूमर तक पहुचने में जो प्रोसेस हुआ यह आपका इसी को लो क्या बोलते हैं लोजिस्टिक बोलते हैं क्लियर लॉजिस्टिक समझ में आया लॉजिस्टिक समझ में आ गया हो ठांपटेशन होग सब्सक्राइब कर अधरे बने के बाद आप रहते होió लाहबाद में पर्यागराज में जायात के कूई अमेरीका में भी अप Daha को आप इंपोर्ट समयदी समान को को ट्रांसफर करना होता है तो वहाँ पर ट्रांसपोर्टिशन का बहुत हे भी आप एक परसन नहां यह आ पे एंडिया में एक है ॉपी का है प्रियागराज में हैं एक है फिरागनों में तो अब यू लखो अभाबासस से लखनों कैसे अज〜ं हाथ में लेकर जाएंगे नहीं ट्रेन चाहिए कार चाहिए बाइक चाहिए मैंल अब कुछ ना कुछ यहां पर एरोप्लेन चाहिए पानी वाला जास चाहिए अना वह यह सब क्या है आपके ट्रांसपोर्ट है जो एक समान को दूसरी समान जगहे तक पहुचाने में हेल्प कर दो होता है इस लेयर यह था अब प्ता आफ देखो टांसपोर्टेशन आपके दो तरह की यह होता है रोट है और लेकी होता है वार्टर ट्रांसपोर्ट अति कि रोड है और और त्यूं 국 Р कि ठीक है तो रोड ट्रांसपोर्ट और वाटर ट्रांसपोर्ट में क्या है वचलते हैं ठीक है एक होता है लेंग लेट वाटर एहre है उसके अंदर आता है एक होता है बहूत है वाटर और एक होता है णो कर गोटिते हिए आद हम दल जलता है होसाएद,마ør ώलंढूर unलatte आघ्याइए जहाद आयने की A airplane यह होता है त्लिकिए अब देखो सबसे ग aur बात करेंगे इसमें जो आपका है वह लैंड ट्रांसपोर्ट पढ़ना है तो डोट ट्रांसपोर्ट क्या होता है इसमें कुछ खाल बताने चीज नहीं और ली सुनते जो समझते जो एक बार में हो जाएगा बुक से रिवाइस कर लेना अब ट्रांसपोर्ट मतलब जो है बही सबाइब बón行रा सबमान जाता है चोटा हाती सको बुलतै आप लोगा न और ऑपो और अगएरह जोता है या मोल्यिकल्स होMayra सब सबमान जाते इसको क्या बोलते रोड ट्रांसपोर्ट रोटांसपोर्ट रोडर्स कार्ट एte45 यहां पर रोड़ चलती है गाली चलती है वह सब्सक्राइब दो लगें कि मेनिंग लिखना और अगर इसकी मेरिट पूछता थो इसकी मेरिट देख लेना ठीक है जोगर्टी में भी है चैप्र 11 में मीनिंग ऑफ ट्रेनिंग मैंने नहीं पता तो वीडियो अप्लोड है पुरानी वीडियो भी अप्लोड है और जो लाइफ पढ़ा है तो वह भी अप्लोड है ठीक है एक बार लॉजिस्टिक बता दीजिए अरुशियर देखो एक बार समझ स्टूमर तक पहुचा इनशर्ट बोले तो लॉजिस्टिक प्रोसेस है जहां पर समान बनने से लेकर कश्टूमर तक पहुचने समान मार्कर बनना स्टाट हुआ अब आप लोग customer यह बनने के बाद warehouse पे गया मतलब ट्रांसपोर्ट हुआ warehouse में संभाल के रखा फिर supplier तक पहुंचा supplier ने customer को पहुंचाया तो मतलब समान बनने से लेका customer तक पहुंचने में जो process होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं करके आसकता है ठीक है चलो लाइब पेटा इसकी बाद जैसी होगा उसके अधम लोगाउंट करेंगे ठीक है आगे बढ़ो रोड ट्रांसपोर समझ गया है रोड ट्रांसपोर की मेरिट क्या क्या है बस ओपन ली ऊपर से उपर से बताऊंगे बहुत डीटेल में नहीं जोंग होनी चाहिए घ्लीटी रहती है माद रोड ट्रांसपोर प्रोइड आगर चलते हो वहां पर तो आपको जाना पड़ेगा फ्रेन में ऑप पोड़ेगा यहां पर समान लेन पड़ेगा रोड ट्रंपोर्ट आपके समान घर तक हाई आघ kitty समान घर तक पहुंचाने का मौता तरफेर नमबर थर्ट एक्वनोमी आपको सस्ता पढ़ता है समान लगेज बगिर रखने के इतने प्रॉब्लम नहीं होती घर तक गाड़ी आती है वहां पर रखते हैं सस्ता पूर्ट इसमाल इंवेस्मेंट क्या होता है इसमें स्मॉल होता है जैसे रोड ट्रांसपॉर्ट म नहीं होता है ठीक है नंबर फिप लिस्ट फॉर्मेलिटी इसमें फॉर्मेलिटी इसके अगर आप ट्रेल से समान वेज़रों तो बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा अगर वाटर ट्रास्पूर्ट कर रहे हो पानी वारी जाहत से वेज रहे हो हवाई जाहत से बिले तो इसमाब बहुत ज़वरा प्लेंटी यहां पर फॉर्मेल्टी क्या होती है उसके कंपेर में बहुत कम होती है यह सब इसकी मेरिट हो पाज मैठ्स मैंने बता दिए है कि यह कि लडी मोलेट कल दिए फटाफट लिमिटेड है वाद जाने एक है से लिमिटेड है आपके रोड ट्रांसपोर्ट और भाई आपकिस पर समाना रखते हो ट्रक पर पे to officerende इस ट्रेन के बराबर तो क्लिक मैं तो लिमितेड है ना बट टू ञ् Reno इसको लिए रास्ता तो रोड ही अगर रास्ते प्लोड आ गया है बार आ गई है पानी है या फिर इसनों पॉल हुआ है तो यह सब में रोड ट्रांस्पोर्ट काम नहीं करता रास्ता बंदे तो कहां से जाओगे ठीक है यह सब दिक्कते आती है इसकी डिमेट्स होगी इर्रे बहुत जादा रहते हैं बेटा कि इसकी इसकी पर आप चलते हो तो वहाँ पर चलते हो तो आपको सुनने को अक्षण मिलते है डेली एक दू हो जाते है नहीं पूरा हमारे देश बिन जाने कितने दिन भर न होते हैं लिग आफ औस यहां पर एक रिस्की रहता है फिर क्या है फ्लक्ट्ट्ट्ट्टिंग रेट्स वेहिकल्स में लीड टू पॉलूशन वेरी गुड बहुत बढ़िया यह पॉइंट भी आप लिख सकते हो इस तरह से लिखोगे तो फिर को आपको कोई दिख्कत है नहीं कॉंसेप्ट समझो आंसर जाके लिखो वेरी गुड बहुत बढ़िया अंसर दिया देवाने जहां है वेरी गुड बैरीगुड लीट टू पॉलूशन और स्लो स्पीड के लेना स्लो स्पीड का मतला वहता है कि भाई कंपेर डू ट्रेन या एर्वे जो है एरप आपका यह हावाई जाद एरोप्लेज़ एरपोर्ड की कंपेर में आपको रोट ट्रांसपोर्ट रहता कुछ पूछना है इसमें बेटा किसी को कि टाइम कंजूमिंगे वेरी गुट टाइम कंजूमिंगे बहुत बनिया यहां कोई दिक्कत होगी नहीं आइधिंग बोड़ा इजी है रोड ट्रांसपोर्ट समझ में आ गया कि नहीं आया आ गया एक पर यह सर बोल दो की पबली के लिए करती है ये पबली यानि की गोशान होगे है अगयर अपने तो आपने पड़ा होगा तो अब यानि की रैल्वे खाली काम नहीं करती है अप लोग की लिए एक त्र वो की लिए अक सय वह सस्ता होता है compared to ते के का बनबब और फायदा इसका यह है बहुत ज्यादा लार्ज है आप इसमें समान बहुत ज्यादा रह सकते हो त्रेन दीखना कितनी वर्य ती तो लार्जर कैपसिट्यू वह होती है नंबर टू डिपेंडेबल यह डिपेंडे वेल खुद पे वह उसकी डिमेरिश्टी रोड ट्रांसपोर्ट की राष्टा खराप पर नहीं अज़ते लेकिन डिपेंडेबल है इसके अपनी खुद की पटरी है खुद का रास्ता यह चली जाती है ठीक है नंबर था सेफटी सेफटी रहती है कंपएर टू रहोड ट्रांसपोर्ट रेल्वेवे पहले एक्सेटल रहा हुथ ट्रेंगे वहते हैं चैनल तो हुआ नहीं होता है नंबर फूद एक नॉमिकल रेल्ट राय्ल सब्सक्राइब चीपर मीन्स और केरिंग भलकी गूर्ट गूर्स ओवर है तो आप लोग के लिए सबसे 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 सथा है एक लोग प्राइस में है ठीक है और कि अधिए सब्सक्राइब फरी ऑपलिक से ना आप लोका सबका अधिमीट में क्लासिस करनी सब को डिए तो उसमें एक नॉमिश्य वन वी का गैप मिला शेदिंका जबादस्प करेंगे ठीक है अगर दखो आपका है नेक्स्ट है हाई स्पीड कंपेर टू डोड ट्रांसफोर्स की स्पीड क्यों थी विटा हाई होती है दम क्लियर एक शोड़ी चीज है को है इस में पैसर ज्द लगता है रेलवाएं में पैसे जादा लगते है तो आप रास्ता चेंच करख सकते हो लेकिन मेंगा पड़ता है मतलब इसकी मेंटेन चार्ज्स पर मैंगा पड़ता है नियौन गवर्मिंट के लिए लेकिंग लिए लेकिन गवर्मंट के लिए ईसको मेंगा पुड़ा रहा तो दिखा कभी ट्रेन गव वोकिन वह बहुत ज्यादा होते हैं डीले इस नोट अल्वेस कर्मिन तो सेंट गूट रेल टाइम इस वेस्टे इंड डीले इस वेटिव फूल वेगंग शुटिंग वेगंग एड्सक्रा डीले हो जाता अक्सर टैम अक्सर आपने सुना वह लेट हो गई है को राव अगयरा हो जाता है कुछ ना कुछ पर लगा रहता है ज़रूरी नहीं हमेशा टाइम पर ही पहुंचे डैमेज वाई ट्रेन में समान की जो आप भेजते हैं उसके डैमेज होने की चांसे बहुत ज्यादा रहते हैं तो वहाँ पर डैमेज हो जाता है तो लापरवाही की वेज़से चीज़ें स डॉस रेलवे मैस uh merit बता रहा था Palestinian अंध। मैस एंड़ांटेज ehki होता है ठीक इड़ा डिसेड िक्षान आओ radius लिखकत यहां पे next के हाँ वाई-ट्रांसपोर्ट क्या होता है यहां पानी पे जाता है समान पानी समझते हो जहाद पर जाता हैं पानी वेले उसको मों क्या बोलते हैся Water Transport बोलते हैं फिंट यह हैह। से पहले लो कॉस्ट इसमें क्या रहा होता है कॉस्ट लो लगती है है छोटी छोटी चीज़ दो मीनिंग देख दो लाइन देख के इसकी मैं और आप ऐस तीन तीन देख चीन-धक रहे गें तो आपकी तीन-श पीम्ण तीन नहीं आएगा बहुत जाधा है गहां चार निजे से एक ही की मेरीडिन पूछ सकता है बस से जद़ाध नहीं पूछ थीक है लो कौस्ष कास्टि होतीन कैने है नमबर फ़र आप इसमें जहास में यहास में गुट्स लाइक ग्लास्वेर केंड विदाउट मुच रिसकाप डेमिज बीकॉस अव नेशल फ्लो एंड श्लो स्पीड देज नॉट मॉच आफ फू शेकिंग एंड जॉटलिंग ठीक है यह सारी चीज़ है फ्लेक्सिविटी रहती है फ्लेक्सिटी मनलब रास्ता गई धर स मूब कर सकते हो वाटर उसको अपने साब से थोड़ा सा एड्यस कर सकते होगा चीज़े आपके ओपर डिपेंड करती है यह सारे फायदे होते सेफटी रहती तरी इस इसको एक्सिट और द्रेट डांट कांप्रेटिबी लिस मालब वाटर ट्रांसपोर्ट में रिस्क जो ब तो आप लोगो भी दिखानी कि हेदिंग करोंगे और वर्डिंग अपने से लिए फूमांस आपको मिल जाएंगे कौना ठीक है कि अप डिमेर्ट का स्की स्पीड स्लो होती यह नहीं पहुचा पा स्वाइब नहीं सुष्वत पानिवाले स्जाथ होते ठीक है नमभर था अंरिलाइबल यह कहा है अंर्लाइबल मेरल नहीं यह कि अंटुन नहीस यह से फुर संख तले में वाटर है आप यह नहीं महीं हो सकते हो जिस तरह आप ट्रेंपे सकते हूँ लेट पहुंचे है रिस्की होता है आपके लिए रिसकी भी रहता है इसलिए आप पुछी दिराज़ पे रिलाइबल नहीं हो सकते हो ठीक है और क्या है राउड अबाउट इस रिसे से फिर फ्रीन प्रेसेंट में भी कोई सब्सक्राइब इसमें क्या है इस डिशन बेट्रीब प्लेसेंट इंक्रीजिस विकाज रूट सूफ सब्सक्राइब भधा धाक स्सक्राइब वोलता है कि मर्चंट नेवी विए जौब नहीं कहने देनके अपने लोगोंने मर्चंट नेवी का नाम इसमंगे सुने जिसमें लोग में जाते हैं यही जौब होती है जहां पर आपको समान एक एक से दूसरी पर पुछाना होता है नं Vermeswar True वाइब छिके शीए सब आती है विसके वगई एर ट्राश्पोर्ट किया है आपका एयर ट्राश्पोर्ट एर हावा जास एयर ट्रांपोर्प्रूद है यह वाइजासoten दमोस्ट सबको पता है लंडन में जाना तो आपको पांच घंटे में पहुंचा देगा एफिशेंट सर्विस की बहुत इफिशेंट ली होती है बहुत बनिया होता है बहुत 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 कम होते और इसमें रिस्क भी बहुत कम रहता है प्लेन बगएरा जो उते रियर्ली होता जल्दी ऐसा नहीं होता है बहुत जादा हिफाज़त के साथ बहुती सेफटी के साथ प्लेन को हमेशा लैंड करवाया जाता है ठीक है कि कि यहांबाँटेश की और ट्रांसपोर्ट की नंबेन वन कॉस्टी होता है बहुत महेंगा पहुता है नमबर ु लिम्टेट कैपिसिटियस की कैपिस्यली में व दिजहाज और ट्रें के साथऍा होता है इसमें कैपिसिटी नहीं होती है नंबर थै GRÜNEN होता रिसक्त मतलब रिसकी होता है प्लैन्ट रेश होता है जाता है मतलब जब मौसम साफ नहीं रहता तो जहाद उरता नहीं है सब्सक्राइब करना पड़ता है इतना इसली नहीं होता है तो यह सारी इसकी क्या है डी मेरिट से सब्सक्राइब करता है तो अब यह क्या है अब मिलता है विंटर में लेकिन साल भर मिलने लगा है डेरी में मिल जाता है कैसे मिल जाता है एक होता है प्राइवेट वेरहाउस एक होता है पब्लिक और एक होता है बॉंडड इडर्प्राइवेट पब्लिक बॉन्ड रिच परिजनेसमैं गरते हैं अपना खुद वियरहोस बना लेते हैं वहाँ पर अपने समान को समधाल के रखते हैं उसको लोग बोलते हैं प्राइवेट सबस्च्माई ही बात बनाता तो कोई नॉर्मल परसन ही है बनाता एक नॉर्मल परसन ही बनाता है लेकिन इसमें दिक्कत यह होती है कि यह लोग क्या करते हैं कि बनाते हैं और बाद में इसको लोगों को रेंट पे देते क्या करते हैं बहुत छोटे बहुत बिजनेसमें बहुत बड़े नहीं होते हैं रिच नहीं होते हैं उनको इस अपना समान रखना होता है तो वो कहां पर रखते हैं वो पब्लिक वेरहॉस में रखते हैं समान जहाज से मंगाते हो तो समान आता है आप का प्रोट पर पे आता है आ अज आपका आया थर्ड मार्श को आप लेने पहुंचे सिक्स मार्श को तो अब जब लेने गए तो वो समान जो आपका आया था वो कहां पर संभाल के रखा जाएगा वो समान संभाल के रखा जाएगा बॉंडेट वियरहॉस जहां पर आपका समान आता है शिप पर पूर्ट पर समान जो समान क्वां समआल के रखा जाएदा जिस जगें पे रखा जाता है उसको प einfiltे मॉण डेड्वीयर हाउस क्लियर से अब जल्दी से चलता हैं अब उते हैं इन्सूर्यर्स कि बात करते हैं इंश्रूरिस इंश्रूरस क्या होता है इंशुर्अस का मतलब होता है कि मान लो कि देको इंश्रेंस का मतलब क्या होता है इंश्रेंस का मतलब यह होता है कि जैसे आप वह सपोस्वास मानलो आप हो तो एक हज्मेंड है एक कुंकी वाइफ है उनके बच्चे शोड़ी तो अब मानलो जा सपोस इसको कुछ हो गया क sic pir लेगा लेगा विर Commerce कंप सब्टिक यह मेडरी हम लेंगे कैसे लेंगे इंस्वरेंस कंपनी वोती है कि आपको काम करिये आप मुझे दीजिए प्रीमियम क्या दीडिए करेंगे लिए और एक अगर इनकेज आपको कुछ होटा है तो बदले में हम इंको रिजिस oneself召 n अगरे लग तरह की शुद्ष होते हैं आप हमें प्रीमियम दीजिए इन केस्ट अगर आप के साथ कोई एक्सिडेंटल घटना होती है कुछ एक्सेंट होता है उसका इसा कौन करेंगे हम क्व लोगता है इसा बोलती एण स्कंपनी उसके लिए अपर प्रीमियम देना पुझता है समस्छ में आ रही बात क्या देना पड़ता है कर अभी में देना अथे ठीड? मैं भाई जो सब बोल रहे हैं वहीं लिख दीना एख शी शेम लिखे तो गलत नहींlic और च्छालो कि यहां तक यहां तक प्रीमियम देना पड़ता है तो आप प्रीमियम दो गे तो आपको आप पर इंश्रेंस में इस ऐसी पॉसी है जहां पर आपको इसको लेने पर इन सब्सक्राइब करा किसा कोई accidental होता है कोई घटना घटती है तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हो वहाँ पर insurance company आपको compensate करती है आपके risk को आपके risk को कम करने काम वरती है बहुत छोड़ी-छोडी meaning मैंने notes में दे रखी एक दिया है उसको आप करके learn कर लेना ठीक है उसको अच्छे से लिख देना मीनिंग भी लिखवाईए डिफिनिशन भी लिखवाईए अब देखो insurance तीन तरह क्या होता है एक होता है fire insurance जाप स्लेबस में fire insurance है marine insurance है और एक I think health insurance है यहीं तीन है आप लोग स्लेबस में बटा क्या इसे सी कौन सीरीज में कोशन रिपीट होते हैं हाँ बटा वही सब तो रिपीट होते हैं होते हैं ठीक है तो तीन तरह का ही insurance आपके स्लेबस में है कौन-कौन सा है पायर insurance health insurance और marine insurance तब लिया जाता है जब आग लग गई और बतले में आपको compensate करती है company उसको बलब बोलते हैं fire insurance मतलब आपके घर में लग गई आपके ऑफिस में लग गई उसको बोलते है नमबर टू marine insurance marine insurance वह होता है जिसे आपने जहास से समान मगाया है और कोई cyclone वगर आगे कोई तुफान स्टॉम अगयरा इस जहास प्लाइड गया या कोई आपके विस्नेस में लॉक्स हो गया तो SME कौन से insurance लेना चाहिए marine insurance health insurance कैसे के लिए जैसे आपकी कोई खराब हो गई कभी इन फीचर कोई बीमारी हो गया एक्सिडेंट हो गया और fire insurance अगर आग लग जाती तो ऐसे केस में पैसा कौन देगा insurance company आपका पैसा देगी लाइभ insurance ठीक है तो life insurance क्या होता है एक लाइब insurance भी तो life insurance देख लो जल्दी इस देखो डेखो life insurance का मतलब होता है तो इसको मिल जाएगा इसके फैमिली वालों को मिल जाएगा ठीक है तो लाइफ इंशोरेंस में इतना डिफरेंट है और बागी के इंशोरेंस में इतना सा है कि अगर मान लो life insurance आपने लिया है और जिसने लिया उसकी डिफ हो जाती एड तो उसकी जगहेंपर जो इसके family है उसको compensated किया जाएगा और मान लो अगर उसकी डिट नहीं होती तब क्या होगा तब उसको पैसा मिल जाएगा समझ महीं बात लाइब इंशुरेंस एक एक लौता ऐसा इंशुरेंस है जिसमें अगर अगर आप मरे तो पैसा मिलेगा नहीं मरे तब भी आपको पैसा मिलेगा नहीं मरे तो आपको मिल जाएगा उसको लोग ब प्रेमियम दिया 1200-3000 वह आपको वापस नहीं मिलेगा समस्य और यौर्ट मरें इस वही हाल उसका है वही है इंश्यरेंस का अगर आप बीमार हुए तब पैसा मिलेगा तो नहीं तो नहीं मिलेगा लेकिन इसमें लाइव इस अगर आप मरे आपकी डेथ हुई तो आपको पैसा आपकी फैमिली को मिलेगा और अगर नहीं मरे तो आपको मिल जाएगा समझ्वाई बात कि अब हम लोग आते हैं प्रिंसिपल आफ इंशोरेंस लाइफ इंशोरेंस समझ गए कि नहीं समझे जल्दी बोलो यास और नो जल्ली बेटा समझे की है चुछाए देखो प्रिंसिपल आपको परसेंस में से कोशन आएगा आपका क्या क्या होते हैं परिंसिपल आउन्शोरेंस नियांस देखो और ध्यांद समझने आएगा नंबर वन है अट्मोस्ट गूट फेट अट्मोस्ट गुट फेट बहुत अध्यान दो और फेपर में आए अगा ये सब लोग समझ लो 100% आपके पर में आना ही आना है होई नहीं सकता ये पेपर में नहीं आए कर आके बताना कि सराया था कि नहीं आया था लिक लो इस बात को इंसोरेंस को मतल deny लब होता है कि एक कंपनी हो संधी अच्छी करता है इंसुरर होता है होता है इंशोरण्स करने वाला कंपनी और इंशोरस लेने वाला जो तो अटमोस्ट गूट फेट आपको पेट रखना चाहिए आपको किसी तरह की चीट नहीं करनी चाहिए अगर आप इंशौरेंस करा रहे हो तो अगर मानलों आप बीमार हो आपकिसी बाह्स की परशन को कि आप लोग दो मिनट के लिए इस्टम शान्त हो कि इस टॉपिक को ध्यान से देखो सबके सब बहुत इंपॉर्टेंट है जब मैं पूछू क्लियर है तो क्लियर हो के बताना अभी कोई किसी का कमेंट नहीं आना चाहिए ठीक है इदम ध्यान से देखो अट्मोर्ट इंशुरेबल इंट्रेस्ट इंशुरेबल इंट्राब करन एक जो भी पर्सन इंशुरेंस करा रहा है उतका उस पे इंट्रेस्मगान चाहिец यास्ट मानलो मैं हूँ मैंने नकरके मैं पडोसी करा दिया किसी पगल वाले का तो अब तो उसका interest भी नहीं मुझे है ना लेकिं अपने फायदे के लिए कर आ दिया नहीं तो मेरा खुद का interest होना चाहिए मुस्से लिटे चीजी होनी चाहिए अगर मुस्तरिटेट नहीं है मैं अपने फायदे के लिए वह बीमार वह में पहुंच के भीया पैसा दो ऐसा नहीं है मतलब खुद का मेरा इंट्रेस्ट होना चाहिए इसको क्या बोलते हैं इंशुरेबल इंट्रेस्ट नमबा थाड क्या है इंडमिती नुमबा थाड क्या है बटा इंडमिती ठीक एक साहत लिख लेते हुं डॉक्तरीन आफ सब्रोगेशन डॉक्तरीन औफ सब्रोगेशन ठीक तो इंडमिती मतलब के अनुड फैने शिता फ्रॉमिंट्रिटी मिन अब टोर्मिस रॉमिस फचॉप्सर्टेट इंकिश मतलब होता है कि मान लो आपके कि सकार है ठीक है आपको एक कारई या चार पॉड़ना का एक्सिडेंट हो गया ठीक है तो मान लो और आपकी पांच लाग रुपई थी लेकिन रिपेरिंग में 50,000 का खर्चा आया कितने यहां 50,000 का आप इंशॉरेंस कंपनी की पास पहुच गए और आपने बोला भाई मेरी काल लड़ गई मिरा 50 लग मुझे 5 लग रुपे चाहिए नहीं ऐसा नहीं है इंशुरेंस कंपनी इंडेमिनिटी का मतलब है इंशुरेंस कंपनी क्या करेगी ज आपको 2000 रुपए का उस पे रिपेर करा देगी जैसी आपकी स्कूटी थी वैसे ही कर देगी यह नहीं कि 2000 खर्चा आए और आप करो क्या है आपका जोटी आपका प्रोलता है जस पोस मान लो कि आपकी एक कोई भी कार थी कारी मान लो अगर उसकी वैलू 5 लाग रुपाय थी ठीक है उसका मान लो जब सपोस एक्सिदेंट हो जाता है चले गए इंशूरेंस कंप्टी का इंशूरेंस कंप्टी आप मुझे पैसा दे तो आपको उसने क्या किया आपका पांच लाग का नुक्सान हुआ कंप्टी ने पांच लाग रुपए आपको दे दिये लेकिन अब चो प्रोपर्टी थी मलब पांच लाग रुपए तो इंशूरेंस कंप्टी यह बोलती है कि भया जो अब जो प्रोपर्टी यह ना वो मेरी है वह किसकी है मेरी आपने पांच लाग रुपए हमसे ले लिए अब उसको आपने कबाड़ में 50 रुपए बेश दिया अगर अब लोग तो फाइदें चलेगे ना पांच लाग आपने इंशूरेंस कंपनी से लिए पचाथ रुपए आपने इसको कबाड़ में पेश के लिए पांच लाग पचाथ रोग यह रूल बोलता है कि अगर आपने इंशूरेंस कंपनी से पैसा ले लिए उस प्रोपर्टी तो वो प्रोपर्टी हो गई किसकी इंशूरेंस कंपनी की वो प्रण्वर्टी वह किसकी इंशूरेंस कंपनी की समज क्लियर नियुकounds ने ट्र grabbing ऑंकटाथ है किनल्यर है वे बहुत इंपॉर्डधिन देर्शे मेंamız नमबर फिप्या है नमबर फिपते बटा आपका contribution contribution का मतलब होता है कि माननो जस्पोस एक कोई परसन है हरा उसने lic company से insurance लिया दूसरा उसने सहारा से लिया ठीक है एक ही property आपकी स्कूटी है आप ने 50,000 का इस पर लिया 50,000 का इस पर लिया अलग अलग दो इंस्चूरेंस company पर अब आपकी ऐसा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है महले आप लाइसी से बीजा लोगे और सहारा से बीजा लोग नहीं ऐसे कैसे में कंट्रिबूशन का मतनला जब आप एक प्रॉबर्टी पे दो से ज़्यादा इस लेते हो तो दोनों इंशुरेंस कंपनी आपको आधा आधा कंपेंसेट करेंगे ऐसा कहीं भी निखा है की वो भी आपको पूरा पैसा देंगे वह भीत कवड़ा पैसा देंगे ऐसा कहीं भी नहीं है कंट्रिबूशन मछल में आया ? नहीं आया आगी आभाव और घ्रुडेंस अज़्य आएगा कोई दिक्क़त आपको नहीं होगी एक बार और कौन से बटा और एक बार कौन से बताना जल्दी बताओ वाइस नहीं आ रही है सर अब की वाइस तो क्लियर आइधिक थोड़ा पीछे करके देख लीजिए कहां पर कौन से टॉपिक समझ में नहीं है जल्दी बोलो ट्रीन आफ सब्रोगेशन ड्रीग ड्रीग की वैलू है तीन लाग रुपे कार का एक्सिडेंट हो गया आपने इंशुरेंस करा रखा था तीन लाग रुपे आपको इंशुरेंस कमपनी ने दे दिये वह यह आपने में का मेरे accident हो गया हमने insurance करा है था हमें पैसा दे दो company ने आपको 3 लाग रुपे दे इए ठीक ए कंपनी आपको 3 लाग रुपे दे दिए लेकिन अब company बोलती है जो आज एक रुका गावार बन चुकी है वह property अब पारती मेरी एकार मेरी अगर हमने आप तीन लाग रुपई दे दिए तो वो रोकार जो ऍंहीक है इरया है और मैंने शोर्ड़ंस ले रखा है अगर कोई इसमें घटना-ख़टी है और मैने जा किसका पैसा ले तो यह मुबाइल इंस्योंस कंपनी का हो जाएगा है ठीक है क्लियर बिटा कंट्रिविशन समझ गए हो गया तिंग जहां पर आपने दो इंस्योंस कंपनी से पैसा ले रखका है आधा आधा दोनों लोग पे करेंगी दून आप इखटा दोनों से नहीं ले सकते हूँ ठीक है उसकी बाद नेक्स्ट है आपका अश्कीनों को भी क्लियर हो गया है इस्वरिया यू फ्रॉम रोखेला औरी साथ यसर चलो नेक्स्ट है हमारा कॉस प्रॉक्सीमा कॉस प्रॉक्सीमा इता खतरना खतरना नाम है लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं बहुत असलकी चीज लग रहा है कि बहुत डेंजरा से बट ऐसा कुछ है नहीं इसमें कॉस प्रॉक्सीमा इसका मतलब क्यों तो यह बोलते हैं कि आप जब एग्रीमेंट कराते तो आपने लिखा है ना कि अगर आपका कुछ होता है तो एक लाग रुपए ही हम आपको देंगे वन लाग रुप तमझमाई बात कि अगर अकि अगर अलग पॉंट है कंट्रीविशन इस अलग अलग पॉइंट अपका ठीके विटार अपका मिटीगेशन अफ लॉस मिटीगेशन ओफ लॉस इसमें से प्रॉइंट तो जरूर से देक जाना मिटीचेशन औफ लॉस और कुछ कभी-कभी अल पूछ सकता है ठीक है लास्मिटीगेशन ओफ लॉस्मिटीगेशन आफ लॉस्म मतलब यापने मान लो आपका घर है आप ने अपने होम पर अपने घर पर इंस्योनेस ले रखा है आपने सोचा है कि कभी आप घर को अग वगएर लगेगी तो आपको जो है कंपेसे मिल जाए अगर गच्रीगेशन और आप लगेड़ हो पर गहैं को यह लोगना कि'ी रोगना चाहिए उसको भचाने ओप लॉस्मिटों कि अजने करना है तो स्फार थां पैसा नहीं गडीवा इपकप णर्रफ झाल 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 झाल